हे गाइस, आज मैं शेयर करने वाली हूँ कुछ beauty maintenance treatment at home जो मैं मंथली में करती हूँ, कुछ वीकली फॉलो करती हूँ, कुछ तो रोज़। मंथली मेंटेनेंस में सबसे पहले आता है फेस क्लीनअप, जिसके लिए मैं स्टीम ले रही हूँ ताकि पोर्स ओपन हो जाए, डर्ट्स ऑयल जो भी रहे गंदगी वो सारे डीपली क्लीन हो जाए, वाइट हेड्स ब्लैक हेड जो भी है वो सॉफ्ट हो जाए ताकि मुझे रिमूव करने में आसानी हो। आपके ब्लड सर्कुलेशन बहुत ज़्यादा हाई हो जाता है, आपका स्किन में बहुत अच्छे से ऑक्सीजन प्रोवाइड होता है, आपकी स्किन को बहुत ज़्यादा अच्छे से नरिश करता है, आपको स्किन में बहुत अच्छे से एक हेल्दी ग्लो नज़र आता है, आपकी स्किन में कोई भी ट्रीटमेंट करते हो बहुत अच्छे से पेनिट्रेट होता है। तो मैं मंथ में एक बार ज़रूर अपने फेस को स्टीम लेती हूँ ताकि मेरा गंदगी रिमूव हो जाए। अब मैं अपने आईब्रो को भी ट्वीज़र से अच्छे से थोड़ा सा क्लीन कर लूँगी। थोड़ा सा दर्द तो होता है पर मंथ में मैं ज़रूर करती हूँ ताकि मेरा आईब्रो को अच्छे से शेप मिल जाए। और एक छोटा जो रेज़र है इससे मैं भी इसमें भी मुझे बहुत ज़्यादा हेल्प मिल जाता है क्योंकि अच्छे से थोड़ा बहुत जो भी छोटा रहता है वो भी क्लीन हो जाता है। इसके बाद मैं एलोवेरा जेल अच्छे से मसाज कर लूँगी ताकि थोड़ा सा नरिशमेंट भी मिल जाए। Dry, damage, frizzy, unmanageable hair हो जाता है जब हमारे हेयर में बहुत ज़्यादा स्प्लिटन हो जाता है, जिसको रिमूव करना बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। तो हर मंथ में अपने घर पे ही अच्छे से स्प्लिटन रिमूव कर लेती हूँ। ये अजीब सा आवाज़ के साथ जो स्ट्रेटनर देख रहे हो, इससे बहुत अच्छे से स्प्लिटन रिमूव हो जाता है। स्प्लिटन जब भी रिमूव करना होता है हेयर कंडीशनर यूज़ नहीं करती हूँ, सिर्फ शैम्पू करके छोड़ देती हूँ ताकि ड्राई रहे मेरा हेयर और स्प्लिटन ड्राई हेयर में और थोड़ा अच्छे से दिखता है। सो जब भी आप ट्रिमर चलाओगे या फिर कोई भी कैंची से आप जब भी स्प्लिटन को निकालोगे बहुत अच्छे से रिमूव होता है। तो ये मेथड मैं ट्राई करती हूँ और इसका रिजल्ट तो अमेजिंग है, बहुत ही सही है। मेरा जितना भी स्प्लिटन है, दो मुँह है, बाल है, पूरा निकाल दिया है। ये मेरा पूरा ऑन मंथ का है। सो इसके बाद मेरा हेयर बहुत ज़्यादा मैनेजेबल हो गया है, स्मूथ हो गया है और मेरा हेयर बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी लग रहा है। फेस में बहुत ज़्यादा ऑयल, सनबर्न, एक्ने, डलनेस और सेंसिटिविटी, ये सारे चीज़ के लिए मैं यूज़ करती हूँ मुल्तानी मिट्टी। महीने में जस्ट एक बारी मैं यूज़ करती हूँ। इस मिट्टी से मुझे बहुत ज़्यादा हेल्प मिलता है, मेरा स्किन को बहुत अच्छे से डिटॉक्स करता है, मेरा पीएच को अच्छे से बैलेंस करता है, मेरा सनबर्न को भी रिमूव करता है और मेरा स्किन में जो एक्ने होता है उसको भी बहुत अच्छे से रिमूव करता है, एक्ने मार्क को भी रिमूव करता है। 10 से 15 मिनट रखने के बाद मैं रिमूव कर लेती हूँ। तो मेरा फेस पैक तो लगा है, तो मैं सोच रही हूँ तब तक अपने nails को भी अच्छे से मैं ग्रूम कर लेती हूँ। nails को हमेशा छोटा रखती हूँ क्योंकि मेरे पास पेट्स है जिसको मुझे अपने हाथों से रोज़ खाना खिलाना होता है, इसलिए मैं nails को लॉन्ग नहीं करती हूँ, पर कभी-कभी शौक के लिए मैं कर लेती हूँ। और मैं अपने nails को हमेशा ग्रूम करके रखती हूँ, छोटा ही रखती हूँ और नेल पॉलिश नहीं लगाती हूँ क्योंकि मैं मेंटेन नहीं कर पाती हूँ सही से, इसीलिए मैं नीट एंड क्लीन रखती हूँ ताकि मेरा nails अच्छा दिखे, ग्रूम दिखे। सो येस गाइस, ये मैं हफ्ते में भी करती हूँ, दस दिन में, और कभी-कभी पंद्रह दिन में भी कर लेती हूँ। दस मिनट तो हो चुका है, फेस पैक क्या मैं रिमूव करूँ। बाबू को अभी मेरा गोदी में रहना है क्योंकि उसको अभी मेरा अटेंशन चाहिए, मेरा प्यार चाहिए, तो उसको मैं थोड़ा सा पैम्पर कर देती हूँ। उसके बाद अपना फेस पैक को मैं रिमूव कर लूँगी। अब मैं करूँगी एलोवेरा मसाज। मैं प्लांट यूज़ कर रही हूँ, आप लोग जेल भी यूज़ कर सकते हो। बहुत अच्छा होता है स्किन के लिए, बहुत हेल्दी ग्लो देता है, स्किन में पिगमेंटेशन रिड्यूस करता है, एक्ने मार्क्स को भी फेड करता है, स्किन को बहुत अच्छे से हाइड्रेट करता है, नरिश करता है और आपको स्किन का जो टेक्सचर है बहुत अच्छे से इम्प्रूव करता है। तो इसको आप लोग ज़रूर फॉलो करना। हेयर में जब मैंने कलर करवाया था तो सैलून में बोला गया था महीने में दो बार मुझे स्पा लेना है ताकि मेरा हेयर मेंटेनेंस पे रहे, हेल्दी रहे और ड्राई ना हो। तो मैं उतना पैसा खर्चा नहीं कर सकती एक एक बार में तीन तीन चार चार हज़ार, इसलिए मैं घर पे ही डीप कंडीशनिंग करती हूँ और Hair spa करती हूँ। तो हेल्दी रखने के लिए अपने हेयर को मैं यूज़ करती हूँ मेरा फेवरेट मास्क। हमें चाहिए केला, दही और हनी, बस और कुछ नहीं। अगर एक्स्ट्रा अगर आपका हेयर ड्राई है तो आप ऑलिव ऑयल या फिर कोकोनट ऑयल ऐड कर सकते हो। बनाना को मैंने अच्छे से मैश कर लिया था, अब दही ऐड करेंगे, हनी ऐड करेंगे, फिर ग्राइंडर में अच्छे से उसका एक स्मूथ पेस्ट बना लेंगे, बस हो गया। अब अच्छे से अपने हेयर पे अप्लाई करना है। बनाना, हनी, योगर्ट, ये तीन चीज़ जब मिक्स हो जाता है तो बूम काम करता है, आपके हेयर को बहुत अच्छे से प्रोटीन प्रोवाइड करता है। हेयर पे जो डैमेज, फ्रीजीनेस, डलनेस हो जाता है उसको आप अच्छे से रिपेयर करता है, हेयर को बहुत अच्छे से सॉफ्ट मैनेजेबल बनाता है, हेयर का ग्रोथ भी बहुत अच्छा होता है। डीप कंडीशनिंग के लिए मैं हमेशा ये मास्क यूज़ करती हूँ, तो मेरा हेयर कलर को भी बहुत अच्छे से मेंटेन किया है और मेरा हेयर को भी बहुत अच्छे से रिपेयर करता है, तो आप लोग भी ज़रूर ट्राई करना। 20 से 25 मिनट के बाद मैं अपना हेयर को वॉश कर लूँगी। मंथ में मैं फुल बॉडी एक बार waxing करती हूँ, इससे अच्छे से डेड सेल रिमूव हो जाता है और रूट से आपका हेयर भी रिमूव हो जाता है। मैं waxing का स्ट्रिप यूज़ कर रही हूँ क्योंकि लिक्विड में एक बार मेरा स्किन जल गया था तो मेरा दिल में थोड़ा सा डर बैठ गया है।
waxing मैंने कितना <laughs> इंजॉय किया, आपको तो मेरे शक्ल पे दिख रहा होगा, मजाक किया, बहुत दर्द हुआ और साथ ही साथ में हेयर भी रिमूव हो गया। अब मैं थोड़ा सा इस स्ट्रिप को कट कर लूँगी क्योंकि मैं अपर लिप में भी वैक्स करूँगी। ये मैं मंथ में एक बार कर लेती हूँ, इससे बहुत अच्छे से क्लीन हो जाता है रूट से। थोड़ा सा पेनफुल होता है पर ठीक है, मैं कर लेती हूँ, मुझे आदत हो चुकी है अभी। उसके बाद मैं आइस और एलोवेरा से अपनी स्किन को अच्छे से मसाज कर लेती हूँ। जितना ज़्यादा बॉडी का हेयर रिमूव करना इम्पॉर्टेंट है उतना ईयर का भी है। ईयर में अगर हेयर रहता है तो बहुत ब्लैक लगता है और आपके ईयर में जो खूबसूरती है वो कहीं ना कहीं कम हो जाता है। अब इयरिंग्स पहनोगे, नीट एंड क्लीन रहेगा तो बहुत खूबसूरत और ग्रूम रहता है। तो मैं हमेशा मंथ में कोशिश करती हूँ कि अपने ईयर को मैं अच्छे से क्लीन करूँ। उसके बाद मैं एलोवेरा जेल अच्छे से अपने ईयर पे मसाज कर लेती हूँ। फेस को हम लोग जितना अटेंशन देते हैं उतना बॉडी को भी देना चाहिए। तो मैं बॉडी में ही उपटन लगाती हूँ और इसका रिजल्ट अमेजिंग है। मिल्क में आलमंड और मस्टर्ड को सोक कर देंगे एक घंटे के लिए, उसके बाद अच्छे से इसको ग्राइंड कर लेंगे। ये थोड़ा सा मेसी हो सकता है तो वो वॉशरूम में यूज़ करें। उपटन यूज़ करने से आपका डेड सेल रिमूव हो जाता है, सन टैन, आपका जो पिगमेंटेशन हो जाता है और जो ड्राइनेस रहता है, आपका मस्टर्ड यहाँ पे ऐड किया है, जो ड्राइनेस जो डैमेज हो जाता है आपका स्किन को बहुत अच्छे से रिपेयर करता है। और इसमें मिल्क है और आलमंड है जिसके कारण आपके स्किन में बहुत अच्छे से हेल्दी ग्लो देता है, स्किन को हाइड्रेट करता है और स्किन का टेक्सचर को इम्प्रूव करता है। पुराना ब्रश से मैं अपने फीट को अब अच्छे से क्लीन कर लूँगी। स्कैल्प क्लीनिंग बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। अगर आपका स्कैल्प क्लीन रहेगा तो आपका स्किन में एक्ने नहीं होगा। स्कैल्प अगर क्लीन रहेगा तो आपका बहुत अच्छे से हेयर ग्रोथ होगा, डैंड्रफ नहीं होगा, इचीनेस नहीं रहेगा और आपका हेयर का क्वालिटी भी बहुत अच्छा रहेगा, बहुत ज़्यादा हेल्दी भी रहेगा। तो हफ्ते में तीन दिन शैम्पू ज़रूर करें। उपटन लगाने के बाद मेरा स्किन इतना ज़्यादा सॉफ्ट हो गया है, डेड सेल रिमूव हो गया है और बहुत ज़्यादा स्मूथ लग रहा है और बहुत अच्छा लग रहा है। नीट एंड क्लीन स्किन किसको अच्छा नहीं लगता। अब मैं लगाऊंगी सीरम। इस सीरम से मेरा स्किन में बहुत अच्छा रिजल्ट आया है क्योंकि मेरा सेंसिटिव स्किन है तो मेरे लिए बहुत अच्छा होता है क्योंकि मेरा स्किन बहुत जल्दी इरिटेट हो जाता है। अब मैं लगाऊंगी अपना फेवरेट मॉइस्चराइजर। अब लिप बाम लगा लूँगी और हो गई मेरी skin care. अब मैं अपना फुल बॉडी में लगाऊंगी कोकोनट ऑयल।
body uptan से ही मैंने अपने हैंड को बहुत अच्छे से मसाज किया था तो मेरा डेड सेल रिमूव हो गया और मेरा हैंड कितना ज़्यादा क्लीन और सॉफ्ट लग रहा है, मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। और मेरा हैंड में ना दो स्पॉट हो गया है क्योंकि मेरा डॉग को थोड़ा प्रॉब्लम हुआ था, उसको ऑक्सीजन चाहिए था तो उसने मास्क पहना था तो, तो उसने बहुत ज़ोर से झटका था तो मेरा हैंड में दोनों जगह पे घाव हो गया है। पर कोई बात नहीं, ये दाग तो चला जाएगा, बच्चा भी ठीक है, वो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। मंथली रूटीन में मैं अपने हैंड को और अपना फीट को कोशिश करती हूँ कि अच्छे से मैं क्लीन करूँ और मेरा फीट भी बहुत अच्छे से क्लीन हो गया है और बहुत अच्छा दिख रहा है। अब मैं अपने हेयर के लिए सीरम यूज़ करूँगी। मैं प्लम का कोकोनट सीरम यूज़ कर रही हूँ। ये मैं फ़र्स्ट टाइम यूज़ कर रही हूँ, सो पता नहीं कैसा रिज़ल्ट होगा, पर इसका खुशबू बहुत अच्छा है, पूरा प्योर कोकोनट ऑयल के जैसा ही है। अच्छे से अपने हेयर पे सीरम को अप्लाई कर दूँगी एंड उसके बाद मैं एयर ड्रायर के लिए अपने हेयर को वैसे ही छोड़ दूँगी। सो गाइज़, ये रहा मेरा सिंपल सा मंथली रूटीन जो मैं हर मंथ फॉलो करती हूँ। और आप लोगों को वीडियो कैसा लगा वो कमेंट में ज़रूर बताना और मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करके जाना, वीडियो को लाइक कर देना। फिर मैं आप लोगों से मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग खुश रहिए, अच्छे से रहिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।